नमस्कार, मैं रमा भाटी, जयपुर से। कविता जब बोलती है शीर्षक के अंतर्गत तो मैं अपनी कुछ रचनाएँ पेश कर रही हूँ। मेरी नज़र में कविता स्वयं के हृदय से महसूस होती भावनाओं को लिखकर उजागर करना है। मैं अपनी कुछ रचनाएँ पेश कर रही हूँ। पहली रचना का शीर्षक है अजनबी। अजनबी शहरों के रास्ते भी अजनबी। अजनबी शहरों के रास्ते भी अजनबी मुस्कुराते रहे मेरी तन्हाइयों पर। अजनबी शहरों के रास्ते भी अजनबी मुस्कुराते रहे मेरी तन्हाइयों पर। महसूस होने लगी कुछ हसरतें। महसूस होने लगी कुछ हसरतें, लेकिन मुकम्मल ना हुई। लेकिन मुकम्मल ना हुई कभी। ठहरी रही आँखों के इंतज़ार बनकर। ठहरी रही आँखों में इंतज़ार बनकर। मैं यूँ ही बस चलती रही। मैं यूँ ही बस चलती रही और तुम्हारी याद आती रही। एक प्यारा हम सफ़र किस्मत से ही तो दिल के करीब होता है। एक प्यारा हम सफ़र किस्मत से ही तो दिल के करीब होता है, यूँ ही नहीं महका करती यादें। यूँ ही नहीं महका करती यादें, यूँ ही नहीं धड़का करते दिल। सीने में किसी के लिए, यूँ ही नहीं धड़का करते दिल सीने में किसी के लिए, जो तुम्हारे इतना करीब होता है, जो तुम्हारे इतना करीब होता है, उसके लिए ही आहें भरता है दिल, उसके लिए ही आहें भरता है दिल। अब मैं अपनी एक और रचना पेश कर रही हूँ, जिसका शीर्षक है प्रेम। क्या है प्रेम? प्रेम पानी है, प्रेम पीतल है, प्रेम पाती है। प्रेम का अर्थ एक हो जाना है। जहाँ दो हैं, वहाँ प्रेम नहीं, जैसे रिश्तों में ना अपना ना पराया, सिर्फ़ अपनेपन का एहसास है, सिर्फ़ अपनेपन का एहसास है। अब मैं अपनी एक और रचना पेश करूँगी, जो कि औरतों के ऊपर है, क्योंकि चाहे ज़माना कितना भी बदल गया, लेकिन औरतों के ऊपर जो जुल्म होते आ रहे हैं, पहले से वो अभी भी हो रहे हैं, उस पर मैंने अपनी एक रचना रचना लिखी है। देवदासी। कौन हूँ मैं देवदासी? नहीं, मैं ईश्वर की बनाई एक नायाब संरचना हूँ। नहीं, मैं ईश्वर की बनाई एक नायाब संरचना हूँ, जो अपने शरीर से एक नई ज़िंदगी को जन्म देती है। क्या पुरुष आज तक कभी ये समझ पाया? क्या पुरुष आज तक कभी ये समझ पाया? नहीं, वो सिर्फ़ उसे एक भोग की वस्तु ही मानता आया।
छोटी कली को ही शादी जल्दी कर दी जाती है, जहाँ रोज उसे रोंदा जाता है, क्यों? क्या कभी आवाज़ उठा पाएगी? कभी अपने लिए वो बोल पाएगी? हाँ, उसे दुनिया को बताना होगा। हाँ, उसे दुनिया को बताना होगा, अपना अस्तित्व जताना होगा। मैं भी एक नारी हूँ, भोग्या नहीं, जिसे जब चाहा रोंदा और कलंकित कर छोड़ दिया, जिसे जब चाहा रोंदा और कलंकित कर छोड़ दिया। नहीं, अब व्यभिचारी पापियों को अपना दुर्गा रूप दिखाना होगा, अपना दुर्गा रूप दिखाना होगा। अब मैं अपनी अगली रचना पेश कर रही हूँ। मुखौटा। जैसे कि समाज में सबको पता ही है कि लोग मुखौटा ओढ़कर ही सब काम करते हैं। कई युग आए, कई युग गए, कई युग आए, कई युग गए, आता है जब महाकलयुग, आता है जब महाकलयुग, ना कोई अपना ना कोई पराया। दुनिया जीती अपने ही में, सब कोई चाहता सुनना नहीं, सच कोई चाहता सुनना नहीं, झूठ बोलने में है सब माहिर, झूठ बोलने में है सब माहिर, चाहे वे चाहे वो हो राजनेता या हो कि राजनीति से जुड़े, सब लगे हैं जनता को लूटने। सच्चाई से किसी का नहीं वास्ता, सच्चाई से किसी का नहीं वास्ता, लगे हैं सब अपनी जेबें भरने। निंदा करने में सभी लगे हैं, अपने अंदर झांके ना कोई। छल कपट, छल कपट और द्वेष भाव भरा पड़ा है सबके अंदर। कहाँ गए, कहाँ गए सब नाते रिश्ते, माँ बाप ने पाला बच्चों को, बच्चे ना पाल पा रहे उनको। भाई बहनों के वो प्यारे रिश्ते, वैर भाव बदले की भावना में कुचले गए सब प्यारे रिश्ते। मुखौटा पहने ही जी रहे सब, खत्म हुई सब प्यार मोहब्बत, कड़वाहट भरी हुई है सीने में, कड़वाहट भरी हुई है सीने में। सच बतलाओ तुम मुझको, क्या रखा है अब जीने में, क्या रखा है अब जीने में। लहरों की ऊंचाई को ना ही जाना कभी, लहरों की ऊंचाई को ना ही समझे कभी समुद्र की गहराई को। लहरों का उछल कर ऊंचा उठना उतना ही तेजी से गिरकर फिर समुद्र में समा जाना।
लहरों का उछल कर ऊँचा उठना उतना ही तेज़ी से गिरकर फिर समुद्र में समा जाना मुख्तसर सी बात है। मुख्तसर सी बात है हर लहर हो या नदियाँ, हर लहर हो या नदियाँ, सबको समा लेता है अपने अंदर, सबको समा लेता है अपने अंदर समंदर। नहीं मयस्सर उसे दो पल का भी सकूँ, नहीं मयस्सर उसे दो पल का भी सकूँ। अब मैं अपनी अगली रचना पेश कर रही हूँ। बेगाने ख्वाब। ना ढूंढो गुजरे ज़माने के किस्सों को, ना ढूंढो गुजरे ज़माने के किस्सों को, कभी ख्याल भी आएगा तो सह ना पाओगे तुम। ना ढूंढो गुजरे ज़माने के किस्सों को, कभी ख्याल भी आएगा तो सह ना पाओगे तुम। दिल की रुसवाइयों को वही पुराने फसाने ही मिलेंगे, दिल की रुसवाइयों को वही पुराने फसाने ही मिलेंगे। देखो बेगाने ख्वाबों से कभी दिल ना लगा बैठना, देखो बेगाने ख्वाबों से कभी दिल ना लगा बैठना, हिया टूटने में देर ना लगेगी। जिधर देखोगे झूठे अफसाने ही मिलेंगे, जिधर देखोगे झूठे अफसाने ही मिलेंगे। जिन्हें समझा था कभी अपना सब कुछ, वो ही दिल तोड़ कर चले गए। नज़दीकियाँ इतनी थीं कि मेरी हँसी में भी दर्द तलाशेंगे, नज़दीकियाँ इतनी थीं कि मेरी हँसी में भी दर्द तलाशेंगे। कशिश इतनी, कशिश इतनी कि दिल खिंचता चला गया, कशिश इतनी कि दिल खिंचता चला गया, काश वक्त पर पहरा ना होता, काश वक्त पर पहरा ना होता, अंतर मन में संघर्ष फिर भी मुस्कुरा कर लिए ही जिएंगे, मुस्कुराहट लिए ही जिएंगे। अब मैं अपनी एक रचना पेश कर रही हूँ। खिड़कियाँ। अंधेरों को चीर कर, अंधेरों को चीर कर जब रोशनी भरती है, दिल में तब चमकता है नूर सा चेहरा। अंधेरों को चीर कर जब रोशनी भरती है दिल से, तब चमकता है नूर सा चेहरा, महका देता है सारा आलम। दिल की खिड़कियों को सदा खुला रखिए, दिल की खिड़कियों को सदा खुला रखिए, आने दीजिए रोशनी को, आने दीजिए रोशनी को, महकने दीजिए खुशबुओं से उसे, महकने दीजिए खुशबुओं से उसे।
अब मैं अगली रचना पेश कर रही हूँ, जिसका शीर्षक है चंद सिक्कों की खातिर। ये भी आजकल शुरू से ही जैसा कि समाज में होता आ रहा है गरीबों के साथ, उस पर मैंने अपने कुछ विचार प्रकट किए हैं। शीर्षक है चंद सिक्कों की खातिर। सिर्फ चंद सिक्कों की खातिर जब बनवाते हैं ठेकेदार कच्ची ईंट और सीमेंट से मकान पे मकान। सिर्फ चंद सिक्कों की खातिर जब बनवाते हैं ठेकेदार कच्ची ईंट और सीमेंट से मकान पे मकान, चढ़वा देते हैं मंजिलों पे मंजिलें, चढ़वा देते हैं मंजिलों पे मंजिलें, क्यों खिलवाड़ करते हैं वो, क्यों खिलवाड़ करते हैं वो हंसते खेलते लोगों की ज़िंदगियों से। उफ, सिर्फ चंद सिक्कों की खातिर। कभी ख्याल आया उनके जहन में, कभी ख्याल आया उनके जहन में, जब भूकंप के हल्के झटके से भी भुरभुरा कर गिरने लगते हैं मकान। कभी ख्याल आया उनके जहन में जब भूकंप के हल्के झटकों से भी भुरभुरा कर गिरने लगते हैं मकान, तो कभी किसी तेज बरसात में रिसने लगते हैं, तो कभी किसी तेज बरसात में रिसने लगते हैं। जब लोगों की जान पे बन आती है तो क्या, जब लोगों की जान पे बन आती है तो क्या, क्यों नंगा खेल खेलते हैं वो लोगों से। उफ, सिर्फ चंद सिक्कों की खातिर। क्यों नहीं उनका ज़मीर जागता, क्यों नहीं उनका ज़मीर जागता कभी कभी जब दूसरों के लिए घर बनवाने वाला, कभी कभी जब दूसरों के लिए घर बनवाने वाला एक दिहाड़ी मजदूर ही छत गिरने से उसमें दफन हो जाता है, उसकी मौत का क्या, फिर एक जीवन का सौदा। उफ, सिर्फ चंद सिक्कों की खातिर, उफ, सिर्फ चंद सिक्कों की खातिर। अब एक छोटी सी रचना पेश करना चाहूँगी। <clears throat> शबनम की बूंदें। शीर्षक है शबनम की बूंदें। सुबह सवेरे उठ जब दिखती हैं पत्तों पर शबनम की प्यारी बूंदें। सुबह सवेरे उठ जब दिखती हैं पत्तों पर शबनम की प्यारी बूंदें, बहुत ही मनभावन सी लगती हैं वो, छूने का मन करता है, लेकिन डरती हूँ। छूने का मन करता है, लेकिन डरती हूँ कहीं उनकी खूबसूरती ना ख़त्म हो जाए। चमकती हैं वो हीरे जैसे, चमकती हैं वो हीरे जैसे ही, ठंडी बयार के चलते ही, ठंडी बयार के चलते ही जब वो पत्तों से फिसलती हैं। मन करता है भर लूँ उन्हें अपनी अंजुली में, भर लूँ उन्हें अपनी अंजुली में। नमस्कार, धन्यवाद आप सभी का।